Hello friends, welcome to my channel all about facts. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे maharastra के aurangabad में स्थित ellora गुफाओं के बारे में। ellora के गुफाओं को वेरुलिनी के नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है कि इन गुफाओं का निर्माण 7 से 10वीं सदी के बीच में हुआ था। इन्हें राष्ट्रकूट राजाओं द्वारा ज्वालामुखी के लावा से बनी चट्टान को काटकर बनाया गया था और इन गुफाओं में बौद्ध, जैन और हिंदू धर्म के देवताओं के मंदिर बने हुए हैं। तो चलिए ellora cave से जुड़े 10 रोचक बातें हम आपको बताते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको और भी देखने मिले। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। एक, ellora गुफाओं के नीचे कभी गुप्त शहर बसता था और इसका दावा जर्मन पत्रकार क्रिस्टल प्लिट्स ने किया है। उस शहर में किसी जमाने में खजाना और हथियार छुपाकर रखे जाते थे। दो, जर्मन पत्रकार क्रिस्टल प्लिट्स का ये भी दावा है कि गुप्त शहर में जाने वाली सुरंग में जगह-जगह छेद मिले हैं और इन्हीं छेदों से गुप्त शहर तक पानी और हवा पहुंचाई जाती थी। तीन, ellora की गुप्त शहर का उल्लेख 13वीं शताब्दी में लिखी गई श्री चंद्रधर स्वामी की जीवनी लीला चरित्र में भी मिलता है। चार, ellora गुफा में 34 गुफाएं हैं जो कि 3 भागों में बटी हुई है। तीनों भाग हिंदू, बौद्ध और जैन धर्म के लिए है। बौद्ध भाग में 12 गुफाएं, हिंदू भाग में 17 और जैन भाग में 5 गुफाएं हैं। 5, ellora में लगभग 100 गुफाएं हैं जिनमें से सिर्फ 34 गुफाओं को पर्यटकों के लिए खुला गया है। इन गुफाओं में बने 34 मठ और मंदिर aurangabad के निकट 2 किलोमीटर में फैला हुआ है। 6, इन गुफाओं में बहुत सी सीढ़ियाँ, दरवाजे, खिड़की और मूर्तियों के साथ नक्काशीदार पत्थर का बना खंबा और हॉल भी शामिल है। यहाँ बने हर मंदिर और मठ पर की गई नक्काशी को छैनी और हथौड़ी की सहायता से तराश कर बनाया गया है। 7, बौद्ध धर्म पर आधारित गुफाओं की मूर्तियों में बौद्ध की जीवन शैली की स्पष्ट झलक देखने को मिलती है। 8, 16वीं गुफा में एक बड़ी पहाड़ी को काटकर बनाए गए कैलाश मंदिर जितना रहस्यमयी है उतनी ही रहस्यमयी इसे बनाने की कला भी है।
यहाँ बनी सभी गुफाओं में से द ग्रेट कैलाश गुफा सबसे बड़ी है। नौ, दशावतार गुफा जो कि भगवान विष्णु को समर्पित है, उस गुफा में विष्णु जी के पूरे दस चरित्रों का वर्णन किया गया है। दस, ellora गुफाओं की दीवारों पर की गई सुंदर नक्काशी और चित्रों के कारण यूनेस्को द्वारा 1983 में इन गुफाओं को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल कर दिया गया। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।